जय हिंद दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं ठीक होंगे। देखिए दोस्तों, आप लोगों के लिए रेलवे की तरफ से एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के आ चुकी है। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है, आपको हम पहले भी वीडियो बना करके दिए थे कि टीटी का दोस्तों बहुत ही बड़ी संख्या में वैकेंसी निकलने वाला है। आप यहां पर पेपर कट भी देख सकते हैं, इसके अंदर क्या है नहीं है ये भी अभी हम आपको बताएंगे, कब से अप्लाई होगा सारा ए टू जेड बताएंगे। तो रेलवे में टीटी की बम्पर भर्ती दोस्तों आ रही है, कौन कौन भर सकता है, इसके लिए क्या पढ़ना होगा। ऐसा नहीं है कि मतलब घर में आग लग गया अभी तुरंत कुआं खोदेंगे तो कुछ भी होने वाला नहीं है। तो वैकेंसी बहुत जल्द देखने को मिलेगा आप लोगों को, आप लोगों को तैयार रहना पड़ेगा। लेकिन कैसे तैयार रहिएगा पहले समझिएगा, क्या योग्यता चाहिए, क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, सारा चीज आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको पूरी ए टू जेड जानकारी मिलेगी। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, पोस्ट की यदि बात करें तो सतहत्तर सौ चौरासी सीट है, सीट बहुत ज्यादा है दोस्तों, सात हजार सात सौ चौरासी टीटी का पोस्ट है। तो पेपर में इसके बारे में न्यूज भी दिया है दोस्तों कि टीटी के पद पर बम्पर भर्ती होने वाली है। तो आगे बढ़ने से पहले कि कौन-कौन भर सकता है, सिलेबस क्या है, आपको हम वो पेपर कट दिखाते हैं जो कि पेपर में दिया गया है। नहीं तो आप लोग कहोगे कि आप ऐसे ही वीडियो बना देते हो, बिल्कुल नहीं, आपको हम प्रूफ दिखाएंगे फिर आगे दोस्तों समझाएंगे। तो चलिए दोस्तों थोड़ी देर के लिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन में और फिर से यहीं पर वापस आते हैं।
देखिए दोस्तों, आप लोगों ने तो इसको देखा होगा, रेलवे देश भर में 1.5 लाख पदों पर भर्तियां करेगा, 3 लाख पद खाली है दोस्तों, ठीक है। इसके बारे में एक वीडियो ऑलरेडी हम बनाए थे, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को टीटी के बारे में दोस्तों जानकारी नहीं दिए थे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर क्या लिखा है कि मार्च अंत तक होंगी नियुक्तियाँ, ठीक है, और टीटी के सतहत्तर सौ चौरासी पद खाली हैं। और यहाँ आगे लिखा है कि रेलवे में फिलहाल टीटी के सतहत्तर सौ चौरासी पद खाली पड़े हुए हैं। यह जानकारी लोकसभा में रेल मंत्री ने दी थी, लोकसभा में माननीय रेल मंत्री के द्वारा दिया गया है ये जानकारी दोस्तों। और आगे लिखा है कि 16 जोनल रेलवे में टीटी के खाली पदों की जानकारी मांगी गई थी। सबसे ज़्यादा 1106 पद उत्तर रेलवे में खाली है, उत्तर मध्य में नौ सौ बेरासी, पूर्व रेलवे में 788, दक्षिण मध्य रेलवे में 746 पद खाली है। तो दोस्तों रेलवे में जो भी वैकेंसी आएगा तो टीटी का भी वैकेंसी दोस्तों होने वाला है। सतहत्तर सौ चौरासी वैकेंसी यहाँ पर आप देख सकते हैं। और रेलवे में देश भर में 1.5 लाख नया वैकेंसी तो आएगा ही आएगा, जिसमें NTPC, railway group D, ALP technician वगैरह वगैरह बहुत सारा वैकेंसी रहेगा। लेकिन टीटी का भी दोस्तों वैकेंसी रहेगा सतहत्तर सौ चौरासी, तो आप लोग बिल्कुल तैयार रहिएगा। चलिए दोस्तों बाकी जानकारी आपको हम बोर्ड में देते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि टीटी का बम्पर भर्ती दोस्तों आ रहा है। अब यहां पर सवाल उठता है कि पद का नाम क्या हो गया, टीटी, ठीक है। टीटी तो आप लोग समझते ही होंगे, मुझे बताने की जरूरत नहीं है।
जॉब का विभाग, किस विभाग में आपको नौकरी मिलेगा? तो रेलवे में। कहां मिलेगा दोस्तों? इंडियन रेलवे में आप सरकारी कर्मचारी बन जाइएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट का आप एम्प्लॉय बन जाइएगा, ठीक है, भारतीय रेलवे में। एप्लीकेशन फी कितना लगने वाला है? तो देखिए जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस इनको पांच सौ रुपये आपका पेमेंट लगेगा। एससी, एसटी और पीएच कैंडिडेट को ढाई सौ रुपये पेमेंट देना होगा। एज लिमिट का बात करेंगे, उम्र सीमा कितना से कितना होना चाहिए, तो 18 से 30 साल इस पे एज लिमिट मांगेगा। एज लिमिट क्या मांगेगा? 18 से 30 साल। योग्यता की बात करेंगे दोस्तों तो इस पे केवल ट्वेल्थ पास मांगेगा। आर्ट, साइंस, कॉमर्स कुछ भी है आप अप्लाई कर सकते हैं। परसेंटेज का कोई डिमांड इस पे नहीं किया जाता है। तीनों स्ट्रीम के विद्यार्थी इसको अप्लाई कर सकते हैं, आर्ट, साइंस, कॉमर्स सब चलेगा। समझ में आ गया? तो यदि आप ट्वेल्थ पास हैं तो तैयार रहिए, और जो विद्यार्थी ग्रेजुएट हो चुके हैं वो तो ट्वेल्थ कर ही लिए हैं तो वो भी तैयार रहेंगे, ध्यान दीजिएगा। तो ये हो गया दोस्तों रेलवे टीटी का बम्पर भर्ती आ रहा है। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि क्या हम पढ़ें, अभी से पढ़ना पड़ेगा।
देखिए दोस्तों, आप लोग हमेशा पूछते हैं कि मैथ की तैयारी के लिए कौन सा बुक लें जो कि कंपटीशन के लिए बेस्ट होगा। देखिए दोस्तों, बुक वही लेना चाहिए जिसपे शॉर्टकट ट्रिक जो है बहुत ज़्यादा संख्या में दिया हो। इसके लिए सबसे बेस्ट बुक है दोस्तों एस के पब्लिकेशन, यानी श्री कृष्ण पब्लिकेशन का ये जो बुक आप देख रहे हैं स्क्रीन में, इस पे क्या है दोस्तों कि अंक गणित प्लस एडवांस दोनों में आप लोगों को मैथ का शॉर्ट ट्रिक दे करके बताया गया है, क्योंकि एग्जाम हॉल में आपके पास टाइम बहुत कम रहता है और उस पर बिना ट्रिक का यूज किए आप मैथ को नहीं बना पाइएगा। इस बुक में क्या है दोस्तों कि हर टॉपिक का मिला करके तैंतीस सौ से ज्यादा इस पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया गया है, जिससे आपका अच्छा खासा इस पे प्रैक्टिस हो जाएगा। दूसरा है शॉर्टकट्स के नियम और उससे संबंधित जितना भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है वो सारा चीज इस पे दिया गया है। और ये जो बुक है दोस्तों ये इंग्लिश मीडियम में भी उपलब्ध है, और यदि आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप इसको लीजिएगा, और यदि आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप इसको ले सकते हैं, ठीक है, और बेहतर तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि बिना ट्रिक का दोस्तों कुछ नहीं होने वाला है। तो इसको खरीदेंगे कैसे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम इसका परचेस लिंक दे दिए हैं, वहां से भी आप इसको खरीद सकते हैं, या फिर अपने नजदीकी मार्केट से किताब दुकान में जा करके आप इसको खरीद के मैथमेटिक्स की बेहतर तैयारी कर सकते हैं।
अचानक वैकेंसी निकलेगा फिर पढ़िएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा, आपका सिलेक्शन फिर मुश्किल हो जाएगा। अभी से आपको तैयार रहना पड़ेगा। और सिर्फ दोस्तों टीटी ही नहीं, रेलवे में बहुत तरह का वैकेंसी आ रहा है। आपको एक वीडियो हम बना करके दिए थे कि रेलवे में डेढ़ लाख नया वैकेंसी आने वाला है। उसमें आपका एएलपी टेक्नीशियन रहेगा, आपका ग्रुप डी रहेगा, एनटीपीसी रहेगा, पैरामेडिकल कैटेगरी का वैकेंसी रहेगा और मिनिस्ट्रियल कैटेगरी का भी वैकेंसी रहेगा और टीटी का भी रहेगा। तो कई प्रकार का वैकेंसी आ रहा है। भारत सरकार मिशन मोड में हर विभाग में नया नया भर्ती निकाल रहा है। एसएससी भी मिशन मोड में है, रेलवे भी मिशन मोड में है। भारत सरकार मिशन मोड में है कि 10 लाख नया भर्ती दोस्तों 2023 तक पूरा कर लिया जाएगा, क्योंकि 24 में दोस्तों इलेक्शन है। इसलिए आप अपने से खुद से दिमाग लगाइए कि इस बार यदि आप नौकरी नहीं ले पाए तो बाद में तो ले भी सकते हैं, लेकिन इतना अच्छा अपॉर्चुनिटी, इतना अच्छा मौका आपको दोबारा फिर हो सकता है ना भी मिले, ठीक है। तो इस मौका का फायदा जरूर उठाइएगा। समझ में आ गया? माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी सर ने ऐलान किया था कि 10 लाख नई भर्ती होगी मिशन मोड में, और वो शुरू भी हो चुका है। देखिए सिलेबस की बात करें टीटी का, तो आपको क्या क्या पढ़ के रखना होगा अभी से। जीके पर फोकस कीजिए और करंट अफेयर्स पर, जीके और करंट अफेयर्स। इसके बाद है रीजनिंग, इसके बाद है मैथमेटिक्स, साइंस और टैक्स से क्वेश्चन इस पे पूछेगा। 90 मिनट का आपको टाइम मिलेगा, 120 क्वेश्चन पूछेगा। समझ में आ गया? तो टीटी की तैयारी के लिए आपको इतना सब पढ़ना पड़ेगा और लगभग रेलवे का जो भी एग्जाम होता है सब में यही सिलेबस लगभग रहता है। तो आप रेलवे की किसी भी जॉब की तैयारी करते हैं तो इतना सिलेबस तो आपको कंप्लीट करना ही पड़ेगा, तभी आपका पक्का सिलेक्शन रेलवे के किसी भी पोस्ट में आपका हो सकता है। सिर्फ टीटी ही नहीं, ALP, technician, group D, NTPC सबका लगभग यही सिलेबस होता है। इसलिए अभी से GK, GS, reasoning, current affairs ये सब पढ़ना आप चालू कर दीजिए, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे दोस्तों अप्लाई डेट कब है। देखो लिखा है पेपर में कि 2023 जो है मार्च अप्रैल तरफ वैकेंसी दोस्तों आएगा और सबसे पहले टीटी का ही वैकेंसी दोस्तों निकलेगा, इसलिए आप तैयार रह जाइए। अभी क्या चल रहा है, अक्टूबर नवंबर चल रहा है आप लोगों का, दिसंबर जनवरी फरवरी 3-4 महीना में दोस्तों आप लोगों को वैकेंसी देखने को पक्का मिल जाएगा, ठीक है। हो सकता है पहले टीटी का ना निकले या फिर पहले ही टीटी का निकल जाए, तो जो भी होगा इस चैनल पर आप लोगों को फटाफट अपडेट मिल जाएगा। तो 2023 देखिए दोस्तों, 2023 अप्रैल तक मान के चलो कि आप लोगों को टीटी का वैकेंसी देखने को मिल सकता है, तो आप अपनी तैयारी में जोर लगा दीजिए। अभी से तैयारी कैसे करें, ध्यान दीजिएगा। बहुत सारे विद्यार्थी पूछते हैं ना कि अभी से हम तैयारी कैसे करें, तो आपको करना क्या क्या है ध्यान से मेरी बात को सुनिए। सबसे पहले तो पुराना पेपर को खोजो। पुराना पेपर मतलब जो टीटी का, रेलवे का, एनटीपीसी का, गुड्स गार्ड का, ये सब कैसा क्वेश्चन पूछता है। रेलवे को पहले समझो कि रेलवे कैसा क्वेश्चन पूछता है, उसकी जड़ को पकड़ो, ठीक है। इसके बाद कोई भी एक अच्छा सा मॉक टेस्ट पकड़ लो और मॉक टेस्ट पकड़ करके मोबाइल में या लैपटॉप में आप मॉक टेस्ट दीजिए, क्योंकि ऑनलाइन एग्जाम होगा, अचानक वहां जाके गड़बड़ा जाइएगा, एग्जाम आप नहीं दे पाइएगा, मतलब क्वेश्चन को अटेम्प्ट ही नहीं कर पाइएगा। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखना बहुत जरूरी है, मॉक टेस्ट को देना बहुत जरूरी है, इसे टाइम लिमिट में आप सही सही क्वेश्चन को बना पाएंगे, ठीक है, ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे, क्योंकि टाइम टेकिंग क्वेश्चन ज्यादातर पूछे जाते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अभी से आप लोगों को किताब ले लेना है और तैयारी में लग जाना है। ऐसा मत सोचिएगा कि वैकेंसी निकलेगा तब हम इसका तैयारी शुरू करेंगे, बिल्कुल भी नहीं। तो रेलवे में दोस्तों टीटी के साथ साथ 1.5 लाख नया वैकेंसी आ रहा है, तो आप इसके लिए तैयार रहिए। आपको हम प्रूफ भी दिखा दिए दोस्तों, तो आई होप आप लोगों को पूरी बात समझ में आ गई होंगी। इससे रिलेटेड यदि आपको और भी कुछ जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।